Hi everyone, welcome to my channel Life with Akanksha. So today's video is all about kheer recipe by my mom. तो हमारे टाइप का खीर हम कैसे बनाते हैं आज हम आपको दिखाएंगे। तो ये odia style kheer है और हमारा यहाँ पर हर एक फेस्टिवल हो या बर्थडेज हो ज़रूर खीर बनता है, या फिर कुछ स्पेशल ओकेशन हो घर में तब भी बनता है। तो इसका रेसिपी आज आपको मैं शेयर करूँगी। तो इसके लिए आपको इस चावल चाहिए और जो पुराना चावल रहता है खीर के लिए वो अच्छा रहता है। और किशमिश, काजू हो गया, इलायची हो गया, पिस्ता भी आप डाल सकते हो, मिल्क मेड और अमूल का प्योर घी रहता है और शुगर चाहिए आपको। ये सारे इंग्रेडिएंट्स खीर के लिए है। तो अभी हम यहाँ पर गैस चढ़ाए चुके हैं। तो अभी ये बर्तन को गर्म होने के लिए छोड़ेंगे। फिर अभी गर्म हो चुका है तो अभी हम यहाँ पर घी डालेंगे और कैरामलाइज करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा चीनी डाल के आपको कैरामलाइज़ करना है। कैरामलाइज़ क्यों करते हैं? क्योंकि कलर अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो इस इतने अमाउंट चीनी लेकर आपको हाथ चलाते रहना है। इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि सडनली ये मेल्ट हो जाता है चीनी और जल जाएगा, इसलिए आपको बहुत केयरफुली रहना है इस वक्त, नहीं तो जल जाएगा तो पूरा खीर आपका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह आपको कैरामलाइज़ करना है धीरे धीरे से चलाते। और इस रेसिपी के लिए हम लोग लिए हैं वन फोर्थ, वन फोर्थ खीर चावल। तो इतना में ही आपको बहुत सारा बन जाएगा और हाफ के जी लोग तो बहुत लोग और खा पाएंगे। तो हमें वन फोर्थ का ही बना रहे हैं। तो इस तरह आपको कैरामल करना। वैसे मेरी मम्मी बहुत अच्छा खीर बनाती है, जैसे कि हमारे यहाँ पर भोजी में जैसे बनाते हैं उसी सेम प्रोसेस में मेरी मम्मी बनाती है। तो आप देख सकते हो, मैं आपको ईच एंड ईच स्टेप आपको मैं दिखा रही हूँ। फिर इसके बाद यहाँ पर ऐसे पानी डाल देना है, फिर उबालने के लिए छोड़ देना है। देख सकती हो ना, पूरा कैरामलाइज होके पानी का कलर भी चेंज हो गया है। तो अभी इसमें हम डालेंगे तेज़पत्ता, इलायची, सारी चीज़ें। I hope आपको ये रेसिपी अच्छा लगेगा और आप लोगों को कौन-कौन सा रेसिपी ये चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगी वीडियो बनाने के लिए। तो और एक चीज़, आप लोग सोच रहे होंगे ऐसे क्यों बना रहे, तो उस दिन मेरे भाई का बर्थडे था और मैं सोची क्यों ना वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आप देख सकते हो इस तरह आपको इलायची एंड तेज़पत्ता डालना है एंड थोड़ा सा सॉल्ट डालना है। बहुत लोग मीठे में सॉल्ट नहीं डालते, बट सॉल्ट डालने से थोड़ा बैलेंस होता है, अच्छा टेस्ट आता है। तो ये रहा खीर चावल, ये पुराना चावल आप देख सकते हो खीर चावल इस तरह रहता है और इसका स्मेल काफ़ी अच्छा रहता है खीर चावल का। इसको थोड़ा सा हम सोक करके रख देंगे कुछ वक्त के लिए।
तो आप देख रहे हो इस तरह इसको बॉईल होने के लिए छोड़ेंगे, फिर हम ऐड करेंगे चावल। अच्छे से बॉयल आना है, उबाल अच्छे से आने से ही इसका टेस्ट आता है। उबाल नहीं आया होगा आप डाल दोगे तो नहीं होगा। तो प्रॉपर प्रोसेस पे करना है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और गैस भी ज़्यादा ख़त्म होता है, पर टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह आप डाल के फिर से उसको उबाल लेना है। बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है बट टाइम टेकिंग भी है। अच्छे से जो चावल पकना चाहिए पर मेल्ट होना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं, खीर बनाते हैं लेकिन वो चावल खाने के जैसे ही रह जाता है। उबालना ज़रूरी है, बहुत टाइम तक आपको चलाते रहना है, नहीं तो खीर नीचे से लग जाएगा। वो सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखना है और खीर बनाने के वक्त काफ़ी केयरफुल भी रहना है, क्योंकि थोड़ा सा आप छोड़ के चले गए तो गया, पूरा खीर ही ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह आपको यहाँ पर बॉईल करने के लिए छोड़ देना है। Still it boils up to eighty percent. अगर ये पक गया हो गया, पक गया होगा, then you will be adding milk. तो इसको इस तरह आपको चलाते रहना है बीच बीच में। हमारे यहाँ पर तो आफ्टर हैविंग लंच और dinner they like to eat kheer, और यहाँ पर भोजी में खीर मैंडेटरी है। खीर नहीं रहेगा तो भोजी के जैसा ही नहीं लगता है। और बहुत लोग ऐसे खीर पूरी भी खाने के लिए बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हमारा यहाँ पर तो भोजी में मस्ट है खीर बनाने के लिए। तो देख रहे हो ना, इस तरह आपको उबाल लाना है। तो आज के दिन बर्थडे है तो बहुत सारे आइटम्स बन रहा है, जैसे कि फ़िश चिकन बन रहा था। एक्चुअली क्या होता है ना हमारे घर में किसी लोगों को क्या पसंद है, तो टोटल हम लोग सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट थे, इसलिए कुक हो रहा है इतने, तो इतने अमाउंट भी हमें नहीं चाहिए। तो आप देख रहे हो one fourth cup of rice में कितना सारा खीर बन जाएगा।
तो हम यूज़ कर रहे हैं ये अमूल मोटी का मिल्क, तो ये फुल फैट मिल्क है। एक्चुअली ना खीर अमूल के साथ अच्छा लगता है, पर अमूल बहुत ज़्यादा कॉस्टली रहता है और गैस्ट्रिक इशू भी रहता है, इसलिए खीर भी सॉरी मिल्क भी रहता है, पर चलेगा थोड़ा सा कम कॉस्ट में हो जाता है। एंड ये रहा चीनी, तो इसे उबाल आने के वक्त ही आपको डालना है वन के जी ऑफ़ चीनी। आप चाहो तो ज़्यादा कम कर सकते हो अपने इस टेस्ट के हिसाब से। इस तरह आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। बहुत लोग क्या होते हैं ना, हड़बड़ी भी निकाल देते पर वो टेस्ट ही नहीं अंदर चावल मतलब पूरा खिलता नहीं, मतलब क्या बोलते हैं इसको ओडिया में मुझे मालूम है चावल फिट्टी बार अच्छी पूरा ऐसे बोलते हैं। तो अगर वैसे नहीं हुआ होगा और आप निकालो तो चावल खाने के जैसे ही लगेगा, इसलिए slowly you have to cook this one. तो यहाँ पर अभी मैं सारे मिल्क निकाल दूँगी। तो यहाँ पर हम six packet of milk use कर रहे हैं। देख रहे हैं इस तरह हम ऐड कर रहे हैं मिल्क, और मिल्क के साथ अभी हम उबालेंगे। ये भी अभी बहुत टाइम टेकिंग होगा, पूरा चावल के साथ मिलना है, अच्छे से पकना है मिल्क के साथ। ड्राई फ्रूट्स आपके हिसाब से आप डाल सकते हो, पर यहाँ पर हम बस काजू और किशमिश ही डालते हैं मोस्टली खीर में। बहुत लोगों को पिस्ता वगैरह बादाम डालते हैं, लेकिन हमें वो पसंद नहीं है। So according to your taste, तो यही हम थोड़ा टुकड़ा टुकड़ा करके डाल के फ्राई कर लूँगी। ये थोड़ा अच्छे से पकने के बाद यहाँ पर किशमिश डाल के फ्राई कर लूँगी इसको till it gets golden brown colour. और ये भी अच्छे से चलाते रहना है, अदरवाइज़ जल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको माइंड में रहना चाहिए जब आप कुकिंग करते हो। वीडियो मैं कब से शूट करके रखी हूँ, पर टाइम ही नहीं मिलता एडिट करने के लिए, बहुत बिज़ी रहती हूँ। तो अब देख रहे हो इस तरह पक चुका है खीर। आप चाहो तो अपने हिसाब से, आपको ऐसे थोड़ा सा लिक्विड क्वांटिटी में पसंद है या फिर गाढ़ा पसंद है, वो अपने चॉइस के हिसाब से।
तो अभी हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। बहुत लोग क्या करते हैं ना, बंद करने के बाद डालते हैं, पर सबका अलग अलग टेक्निक रहता है। आप ऐसे भी डाल सकते हो और बंद करने के बाद भी आप डाल सकते हो। यहाँ पर चावल कुक हो रहे इसलिए हम गैस में रख दिए हैं। तो अब देख रहे हो गाढ़ा होते आ रहा है, पक के आ रहा है। बहुत मतलब दो तीन, दो दो से ढाई घंटा हो जाता है। तो अभी पक चुका है। थोड़ा पकने के बाद ही हम मिल्क मेड ऐड करेंगे, फिर गैस बंद कर देंगे। अभी हो चुका है रेडी। और ना थोड़ा लिक्विड रहेगा तभी बंद करना है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ा करके बंद करोगे ना तो ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो इस पॉइंट में हम मिल्क मेड ऐड करेंगे, ऐसे ही आपको चिल्लाते रहना है। देख रहे हो कितना अच्छा दिख रहा है, इसका कलर भी कितना अच्छा है, टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है। मैं बोल रहा मेरी मम्मी का हाथ का खीर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ऐसे ही प्रोसेस में आप लोग भी बनाओ, आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगा। तभी मिल्क मेड ऐड कर रहे हैं। तो क्या होता है ना, हमेशा जब भी मिल्क मेड आता है ना घर में, पूरा नहीं डालते, थोड़ा सा नीचे रखो मेरे लिए, क्योंकि मुझे मिल्क मेड खाने के लिए बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर मैं बोली थोड़ा सा रखो मेरे लिए। आई होप मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा then please do like, share and subscribe to my channel life with Akanksha. और भी अच्छा अच्छा रेसिपी लेके मैं आऊँगी और व्लॉग्स भी लेके आऊँगी। Till then bye bye, see you soon.